दो हज़ार सोलह में उत्तर कोरिया के तानाशाह kim jong un का एक वीडियो सामने आया था। यह वीडियो सैन्य चौकियों पर किम जोंग के पहुंचने का था, जहां वो न सिर्फ सैनिकों को प्रोत्साहित कर रहे थे बल्कि उनकी फायरिंग रेंज में पहुंचकर उन्हें हैंडगन और पिस्टल चलाने का तरीका सिखाते भी दिख रहे थे। उस वक्त उत्तर कोरिया से अदावत के मोर्चे पर खड़े देशों में इस वीडियो पर एक चर्चा छिड़ गई। चर्चा इस बात पर थी कि क्या उत्तर कोरिया की सैनिक बंदूक चलाने का सही तरीका नहीं जानते या फिर किम जोंग की ट्रेनिंग उनसे बेहतर है। यही वो वक्त भी था जब पहली बार कैमरे के सामने किम जोंग के एक्टिंग करने का दावा किया गया। लेकिन इस समय South Korea की खुफिया एजेंसी के हवाले से किम जोंग के बॉडी डबल का भी खुलासा हुआ और शंका गहराती चली गई। इस चैप्टर में देखिए सनक, एनिमी ऑफ ह्यूमन इथॉस।
दस अप्रैल दो हज़ार बीस, pyongyang, उत्तर कोरिया। कोरोना की पहली लहर पीक पर थी और ये वो दिन था जब नॉर्थ कोरिया के तानाशाह kim jong un को देश की सीमाओं पर पहरा बिठाने का आदेश सुनाते हुए आम लोगों ने सार्वजनिक तौर पर देखा था। इसके बाद देश के हालात बदल गए। kim jong un underground हो गया। उस दिन के बाद लोगों को कोरोना से बचाव के तरीके बताते या कोरोना के प्रसार को रोकने के लिए भाषण देते हुए भी किम को नहीं देखा गया और इसके बाद kim jong un पर सवाल खड़े होने लगे। सवाल किम जोंग की तबीयत पर उठे, किम जोंग के एकांतवास की जगह पर उठे, किम जोंग जिस पैलेस में रहता है वहां छाए मातमी माहौल पर उठे और फिर एक नई सुबह हुई। एक मई दो हज़ार बीस, pyongyang, उत्तर कोरिया। ठीक बीस दिन बाद किम जोंग का सबसे ताजा विजुअल रिलीज हुआ। लाल कालीन पर कदम बढ़ाते किम जोंग के राजसी ठाट और इस वीडियो के सच होने का सबूत बैकग्राउंड में लगे बोर्ड पर थे। तारीख थी एक मई दो हज़ार बीस। मतलब साबित हो गया कि किम जोंग के स्वास्थ्य को लेकर उठ रहे सवाल गलत थे। उनके एकांतवास के खुफिया ठिकाने को लेकर उठे सवाल भी कोरे थे। यहां तक कि तानाशाह के पैलेस पर कोई मातमी छाया भी नहीं थी। किम पूरी तरह स्वस्थ और सुरक्षित थे। मीडिया में किम के लापता होने से जुड़ी खबर गलत थी, लेकिन क्या एक वीडियो से हर सवाल का जवाब मिल गया था?
न सवाल खत्म हुए थे, न एक वीडियो से नॉर्थ कोरिया की सच्चाई सामने आई। दुनिया को शक था कि तस्वीरें असली नहीं हैं। आखिर ऐसा क्यों? तस्वीरें दो हैं जिसमें चेहरे की बनावट में ज्यादा अंतर नहीं है। ठीक वही हेयर स्टाइल, ठीक वैसा ही पहनावा, चेहरे पर भी ठीक वैसे ही हाव भाव, लेकिन दोनों चेहरों में कई महीन अंतर हैं। पहले और दूसरे किम जोंग को पहचानने के लिए दांतों में अंतर पहचानना होगा। दाहिनी कलाई पर अंदर की तरफ गहरा काला तिल और कान की बनावट भी अंतर दिखाते हैं। तो क्या वाकई किम जोंग को लेकर उठे सवालों में कोई सच्चाई है? क्या शक की वजह बहुत मजबूत है? कभी अपने दलबल के साथ तो कभी पत्नी राई सोल जू के साथ घुड़सवारी करते पवित्र माउंट पाइकेतु का दौरा करने वाले kim jong un की यह तस्वीर बिल्कुल सही है। pyongyang में सेना के वार्षिक समारोह में शामिल होना, अपने सैन्य अधिकारियों को इनाम देना और बैठकों का सिलसिला, किम जोंग की ये तस्वीरें बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन कोरोना काल के बाद आई तस्वीर में चौंकाने वाला फर्क है। तो क्या वाकई kim jong un अपने हमशक्ल का इस्तेमाल करते हैं? दावे के तहत America से खत्म हुई कूटनीति के बाद किम पर खतरा बढ़ गया है। अमेरिकन जासूसों की नजर किम जोंग पर बनी हुई है, इसलिए किम जोंग ने खुले रूप में सार्वजनिक कार्यक्रमों से दूरी बना ली है। लेकिन अपना डर छिपाने के लिए किम जोंग ने हमशक्ल को सार्वजनिक कार्यक्रम में भेजना शुरू कर दिया है। दावे के मुताबिक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट हो या फिर कोई भी ऐसा मौका जिसमें उनके चेहरे का होना जरूरी है, वहां अपने हमशक्ल को भेजना शुरू कर दिया है। सूत्रों के मुताबिक हाल ही में हुए टेस्ट के दौरान भी किम जोंग के हमशक्ल ने ही वीडियो शूट करवाया था, जिसने पूरी दुनिया में सनसनी फैला दी थी। दरअसल सवाल किम जोंग के हमशक्ल पर नहीं है, बल्कि हमशक्ल की जरूरत पर है। क्या नकली चेहरे के किम जोंग की जरूरत इसलिए है कि वो गुस्से पर काबू नहीं कर पाते, या फिर किम जोंग किसी बीमारी से ग्रस्त है? क्या किम जोंग की जान पर खतरा मंडरा रहा है? और क्या सिर्फ एक शख्स ही किम जोंग का जोखिम अपने ऊपर लेकर घूम रहा है? खबरों के मुताबिक किम जोंग ने अपने हमशक्ल लोगों की एक टीम बनाई है। शुरुआती दौर में हमशक्ल में थोड़े बहुत अंतर पर ध्यान दिया गया था, लेकिन बाद में किम जोंग की पर्सनल डॉक्टर की टीम ने हमशक्ल लोगों की कॉस्मेटिक सर्जरी की। खुफिया सूत्रों के मुताबिक हूबहू किम जैसे करीब ग्यारह हमशक्ल इस वक्त उत्तर कोरिया में मौजूद हैं। और हमशक्ल लोगों की एक टीम बनाने के पीछे मकसद है America और South Korea की खुफिया एजेंसियों को गुमराह करना, ताकि kim jong un अपने मंसूबों में कामयाब हो सके। सीक्रेट तरीके से किम जोंग मिसाइल्स और न्यूक्लियर प्रोजेक्ट पर काम करते रहे।
ऑर्डर भी देते रहें, लेकिन किसी को कानों कान खबर ना लगे। और ऐसा कहा जाता है कि किम जोंग के दिमाग में हम शक्ल की फोर्स तैयार करने का वो आइडिया तब आया जब वो एक मिलिट्री एक्सरसाइज के दौरान घायल हुए थे। तब उनकी जगह उनकी ही तरह दिखने वाले एक शख्स ने सेना का मनोबल बढ़ाने के लिए किम जोंग की जगह एक्सरसाइज में हिस्सा लिया था।